हिस्ट्री ऑफ Black Magic की तरफ आते हैं जी। कहाँ से शुरू हुआ Black Magic? वैसे वाइट मैजिक कुछ भी नहीं है, black magic, magic is magic, no black no white, magic is कुफर, सिंपल। क्योंकि मैजिक में देखें ऐसी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, मैं आपको डॉक्यूमेंट्री अभी दिखाता हूँ जो डिस्पिकेबल थिंग्स हैं। बच्चे को मारना पड़ता है, उसका खून बहाना पड़ता है, छोटे बच्चे को जिना करना पड़ता है गैदरिंग्स में ओपनली, पाँव पे कुरान की आयात लिख के वॉशरूम जाना पड़ता है, ठीक है, कुरान का मजाक उड़ाना पड़ता है, कुरान की आयात को उल्टा लिख के वॉशरूम में जाना पड़ता है। बहुत सी ऐसी गलीज चीज़ें हैं जो यहाँ पे मेंशन भी नहीं मैं कर सकता। शुरू ये कहाँ से हुआ था Black Magic? कुरान से इसकी दलील मिलती है। एग्जैक्टली बेबीलोन, बेबीलोन बाबुल बहुत पुरानी ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन है बेबीलोन बाबुल, हज़रत इब्राहीम के दौर की, उससे भी पहले की। वहां से Black Magic शुरू हुआ। कैसे? अल्लाह हमें स्टोरी सुनाते हैं। सूरह बकरा वर्स नंबर 102, वत्तबऊ मा तत्लु शयातीनु अला मुल्की सुलेमान वमा कफर सुलेमानु वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास सिहरा वमा उनज़िला अलल मलकैनी बिबाबिला हारूत व मारूत। अल्लाह कहते हैं बाबुल में Black Magic सीखने जाते थे लोग Harut Aur Marut से। बनी इसराइल की बात हो रही है कि बनी इसराइल जो है ना वो जादू शुरू किया बनी इसराइल ने, और कैसे शुरू किया कि उन्होंने उन शयातीन से वो नुस्खे सीखे जो कि शयातीन ने कहाँ से लर्न किए थे। It was not Solomon. अल्लाह हज़रत सुलेमान को डिफेंड करते हैं क्योंकि देखें जूज ने हज़रत सुलेमान पे इल्ज़ाम लगाया था कि सुलेमान सिखाता है, या शयातीन ने सुलेमान अलैहिस्सलाम पे इल्ज़ाम लगाया कि हमें ना सुलेमान सिखाता है। तो अल्लाह ने डिफेंड किया अपने नबी को। अल्लाह ने कहा it was not Suleman that disbelieve but the devils disbelieve by learning magic. But the two angels की क्या स्टोरी है, इसमें मुख्तलिफ रवायात हैं। तफसीर इब्ने कसीर की एक रवायत आपको सुनाता हूँ, बनी इसराइली रवायत है और ये एक ज़ईफ़ हदीस से साबित है। तो देखें ज़ईफ़ हदीस से वाक़यात हम ले सकते हैं लेकिन ज़रूरी नहीं वो सही है। मैं आपको वाक़या for the sake of sharing information मैं आपसे शेयर कर देता हूँ, ठीक है। वाक़या कुछ ऐसे है कि एंजल्स ने जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला से क्वेश्चन पूछा था कि why do you create human being जो जाके फसाद करेगा। आपको पता है कि एंजल ह्यूमन बीइंग से पहले दुनिया में कौन थे? जिन्स थे, और जिन्स की जंग हुई थी, एक बहुत बड़ी वॉर हुई थी, उसकी वजह से उनसे दुनिया ले ली गई थी कि वो दुनिया के अहल नहीं थे, वो साबित नहीं किया उन्होंने कि वो दुनिया को खिलाफत कायम करें दुनिया में जाके। तो अल्लाह ने ह्यूमन बीइंग्स को क्रिएट किया। This is how the story goes. अब जिन एंजल ने सवाल पूछा था उनमें से सरे फहरिस्त ये दो एंजल्स थे, Harut Aur Marut. तो ये जो दो एंजल्स थे सरे फहरिस्त थे सवाल पूछने में। अल्लाह ने इन्हें कहा चले मैं आपको ना एक एक्सपेरिमेंट बताता हूँ, आप वो करें, उसके बाद आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा। अल्लाह ने कहा कि मैं आप में इंसानी ख्वाहिशात भर के आपको दुनिया में भेजता हूँ and let me test you guys. उन्होंने कहा चलें ठीक है। अल्लाह ने उन्हें इंसानी ख्वाहिशात दी जो एंजल्स में नहीं होती, ठीक है, डिजायर्स।
अब जब वो दुनिया में है तो अल्लाह ने उनका टेस्ट लिया, एक बहुत खूबसूरत औरत उनके पास भेजी और उस औरत ने उन्हें जिना की दावत दी। उन्होंने फ़ौरन इनकार कर दिया क्योंकि ज़ाहिर है उनका एक्सपीरियंस था, इबादत की थी अल्लाह की, अल्लाह को देखा था, they knew के this is हराम। उसके बाद वो आई, उसने कहा कि फ़लाने बंदे को कत्ल करो मेरे लिए। पहले उकसाया, सेड्यूस किया, फिर कहा कत्ल करो, उन्होंने इनकार कर दिया इसका भी। फिर वो आई एक फितना लेकर, उसने कहा कि शराब पियो चलो मेरे साथ, सेड्यूस करके उसने कहा कि let's have a drink. अब उन्होंने कहा चलो शराब इतना बड़ा गुनाह नहीं है, उन्होंने शराब पी ली। शराब उन्होंने पी तो नशे में धुत हो गए, उनके सेंसेस उड़ गए, उन्होंने जिना भी किया और उसके बाद उन्होंने कत्ल भी किया। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शर्त रखी थी कि अगर तुम अपने चैलेंज में, इस चैलेंज में नाकाम हुए तो फिर I will punish you either on the day of resurrection या इन दुनिया। अब वो सर झुका के अल्लाह के पास आए, अल्लाह से माफ़ी मांगी कि हमसे गलती हो गई। तो अल्लाह ने कहा कि मैं नहीं कहता था कि मुझे पता है तुम्हें नहीं पता, यानी इंसानी ख्वाहिशात को हैंडल नहीं कर सके एंजल्स। अब वो इंसान अल्लाह के लिए बड़ा काबिल दीद है और बड़ा प्यारा है जो अपनी डिज़ायर्स को कंट्रोल करता है, वो एंजल्स से भी बढ़ के है, क्योंकि वो डिज़ायर्स होने के बावजूद और अल्लाह को ना देखने के बावजूद भी अपने नफ्स पे काबू पाए हुए है, वो अल्लाह को बड़ा प्यारा है। इसीलिए अल्लाह ने इंसान को खिलाफत दी है कि ये है असल में कह लें एक ऐसी मखलूक जो इस जिम्मेदारी को निभाएगी, जो दुनिया में आके मेरा निज़ाम कायम करेगी। ये है सारी साइंस। माउंटेन्स को ऑफर किया अल्लाह ने, माउंटेन्स ने इनकार कर दिया। एनिमल्स को ऑफर किया, एनिमल्स ने इनकार कर दिया। एंजल्स को कहा, एंजल्स ने क्वेश्चन पूछा लेकिन they failed the challenge. Jinns को पहले ही जिन्स नाकाम हो गए थे, तो ह्यूमन बीइंग्स को अल्लाह ने निज़ाम दिया, दुनिया दी। अब उन्होंने कहा कि अल्लाह हमें आखिरत की सज़ा ना दें, हमें दुनिया में कोई सज़ा दें। अल्लाह ने कहा चलो ठीक है, तुम्हारी सज़ा ये कि तुम क़यामत तक ह्यूमन बीइंग्स को जादू सिखाओगे और उन्हें वार्न करोगे कि ये मेरा टेस्ट है, जादू मत सीखें। अब देखें, इससे साबित होता है कि जादू का नॉलेज भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आया, लेकिन अल्लाह ने मना किया, अल्लाह ने उन्हें कहा ये टेस्ट है, इसको मत सीखो, इसकी हिकमत Allah knows best. But the two angels do not teach anyone unless they say we are a trial, so do not disbelieve. अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक औरत थी, वो बाबुल गई जादू सीखने हारूत और मारूत से। जितने भी मैजिशियंस हैं ना, वो वहां जाके मैजिक सीखते हैं। अब पता नहीं वो किस शेप में वहां पे हारूत और मारूत, हो सकता है इंसान की शेप में हो, we don't know, वो भी एक हिडन वर्ल्ड है, वो भी मैजिशियंस को पता है ओनली, या जिन्स को पता है। यूजुअली जिन्स सिखाते हैं, जिन्स जाते हैं हारूत और मारूत से सीखते हैं और वो जिन्स और शयातीन आके इंसानों को सिखाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक औरत थी, उसने जादू सीखा यहाँ पे जाके, और उसको क्या देखती है कि उससे इतनी गलीज हरकत कराई जिन्नात ने, हारूत और मारूत ने, वो मैं बयान नहीं कर सकता कि पता नहीं उससे यूरिन करवाया, यूरिनेशन में उसने अपने आप को डबोया, इस तरह करके कुछ था। एंड then she saw कि उसके अंदर से घोड़सवार निकला, लाइट।
वाइट कलर का घुड़सवार, like a shadow, white shadow, और वो आसमान पे चला गया। तो अब वो रोते हुई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है कि मैं बड़ा बुरा फील कर रही हूँ। तो हज़रत आयशा ने कहा अल्लाह के नबी तो फौत हो गए, तुम लेट आई हो, वो फौत हो चुके थे। तो बहुत रोई, बहुत रोई। तो हज़रत आयशा ने कहा बात क्या है? उसने कहा कि मैंने इस तरह से देखा है। तो हारूत और मारूत से मैंने पूछा था कि ये कौन है, ये जो घुड़सवार ऊपर जा रहा है? तो उन्होंने कहा ये तुम्हारा ईमान था और ये अब चला गया और तुम कुफर कर चुकी है और तुम काफिरा हो चुकी हो। तो कहती तब से मुझे रोना आ रहा है। तो हज़रत आयशा ने उसे दिलासा दिया, उसे कहा कि चूंकि तुम अपना गुनाह एक्सेप्ट करती हो, तुम नादिम हो, वरना तो जादूगर की सज़ा आपको पता है कत्ल है, फांसी है या उसकी गर्दन उड़ा देना। वो नादिम थी, रो रही थी। हज़रत आयशा ने कहा I will pray for you, मैं तुम्हारे लिए दुआ करूंगी, अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ फरमाए। ये है वो वाकया एक जो हमें हदीस से मिलता है कि हारूत और मारूत से उसने जादू सीखा।